Hello my dear student, welcome back to my YouTube channel Mathematics Aasaan Hai by Mahendra Sir. तो आज हम कंटिन्यू कर रहे हैं important question series. So important question की सीरीज़ में लास्ट वीडियो लेक्चर में हमने Matrices स्टार्ट किया था और हमने एक्सरसाइज 2.1 के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो मैंने आपको सॉल्व करके दे दिया था। तो आज की इस वीडियो लेक्चर में हम एक्सरसाइज 2.2 स्टार्ट करेंगे। तो वीडियो लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट होगा, एंड तक वीडियो जरूर देखना। सो, देखो मैंने यहाँ पे एक्सरसाइज 2.2 का क्वेश्चन नंबर 2 को एज ए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिया हुआ है। यहाँ पर देखो आपको Matrix दिया है ए one five minus two three और Matrix बी आपको दिया है one four minus three minus seven. So दोनों भी टू बाई टू का Matrix है, यानी कि 2 रो एंड 2 कॉलम है। हमें फाइंड आउट क्या करना है, we have to find the matrix A minus two B plus six I, और आपको मेंशन किया है where I is the identity matrix of order two by two. बहुत ही सिंपल है। मैं क्या करता हूँ, तो A minus two B plus six I आप डायरेक्ट सॉल्व कर सकते हो इसे। तो मैं देखो यहाँ पे लिखता हूँ, I will write here A minus two B plus देखो यहाँ पर सिक्स आई है, इसका आपको वैल्यू फाइंड आउट करना है, मतलब इसका Matrix आपको निकालना है। So this is equal to क्या हो जाएगा, in place of A, A के प्लेस पे आपको Matrix ए लिखना है। बहुत ही सिंपल है, ए के प्लेस पे Matrix ए, ये आपका देखो वन फाइव और यहाँ पे माइनस टू थ्री दिया हुआ है, then minus है टू इंटू बी के प्लेस पे आपको Matrix बी लिखना है, तो right here B matrix 1 4 और यहाँ पर देखो आपको दिया है माइनस थ्री और ये देखो माइनस सेवन है, क्लोज द ब्रैकेट। उसके बाद देखो लिखा है प्लस सिक्स आई, तो मैं यहाँ पे सिक्स लिखता हूँ। And what is I, I is the identity matrix of order two by two. तो पता है क्या रहता है आपको, तो आई के प्लेस पे आप लिखोगे 1 0 0 1, इसे हम बोलते हैं identity matrix of order two by two. अब जस्ट आपको सिंप्लीफाई करना आ जाएगा सॉल्यूशन। सो सी हियर, ये 1 5 और ये देखो minus two three as it is रहेगा, because पहले हम मल्टीप्लिकेशन को सॉल्व करते हैं। अब देखो यहाँ पे माइनस टू से Matrix को मल्टीप्लाई है, तो माइनस साइन को आप यहाँ पर ही रखो, हाँ माइनस साइन को एज इट इज़ रखो और जो नंबर 2 है ना उससे ईच एलिमेंट को मल्टीप्लाई कर दो। माइनस को हमने यहाँ पर ही रखा है, ठीक है, और जस्ट 2 से आप ईच एलिमेंट को मल्टीप्लाई कर दो। सो टू वन ज़ा टू, टू इंटू माइनस सिक्स देखो माइनस सिक्स आएगा, टू फोर ज़ा एट, टू इंटू माइनस सेवन कितना हो जाएगा ये माइनस फोर्टीन हमने लिख दिया, प्लस अब नेक्स्ट क्या करना है आपको, 6 जो है Matrix से मल्टीप्लाइड है तो ईच एलिमेंट को हम 6 से मल्टीप्लाई कर देंगे। सो देखते हैं यहाँ पे कितना आता है, सिक्स वन ज़ा सिक्स, जीरो जीरो और ये हो गया देखो आपका 6। जस्ट आपको ऐड सब्ट्रैक्ट करना है, this is equal to order में सॉल्व करेंगे हम।
पहले देखो सब्ट्रैक्शन दिया है, this matrix minus this matrix, subtraction कर लो। और आपको पता है सब्ट्रैक्शन करते कैसे करते हैं हम लोग, करस्पॉन्डिंग एलिमेंट सब्ट्रैक्ट करते हैं। तो वन माइनस टू तो आपको मान लो माइनस वन आएगा, माइनस टू माइनस माइनस तो प्लस सिक्स, तो माइनस टू और ये प्लस सिक्स कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। देन फाइव माइनस एट तो यहाँ पे लिख दो आप माइनस थ्री। देन देखो यहाँ पे three minus minus plus fourteen, तो थ्री प्लस फोर्टीन कितना हो जाएगा ये आपका सेवनटीन, और ये plus matrix as it is लिखो आप सिक्स ज़ीरो, और ये देखो आएगा आपका ज़ीरो सिक्स हो गया। अब देखो नेक्स्ट स्टेप में आपको आंसर मिल जाएगा, this is equal to, just आपको एडिशन करना है दोनों Matrix का, तो कितना आएगा देखो यहाँ पर करस्पॉन्डिंग एलिमेंट को ऐड कर दो, माइनस वन प्लस सिक्स तो आपको यहाँ पर फाइव मिल जाएगा, फोर प्लस ज़ीरो तो राइट ईयर फोर, और यहाँ पे माइनस थ्री प्लस ज़ीरो तो ये देखो आपको माइनस थ्री मिलेगा, एंड सेवनटीन प्लस सिक्स तो आपको मिलेगा यहाँ से ट्वेंटी थ्री। सो देयरफॉर हमें वैल्यू क्या मिला, A minus two B plus six I, इसका वैल्यू हमें मिला है यहाँ पर फाइव माइनस थ्री और ये फोर ट्वेंटी थ्री। तो ये देखो हमारा सम सॉल्व हो गया। बहुत ही सिंपल है, जस्ट एडिशन सब्ट्रैक्शन और मल्टीप्लिकेशन है Matrices का यहाँ पर। नाउ सी देखो मैंने क्वेश्चन नंबर फोर को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिया हुआ है। आपको दिया है Matrix ए है one three minus six minus two minus five zero दिया है। Matrix बी हमें दिया है minus one four one minus two two five and matrix C दिया है two minus one minus three four minus four six. और यहाँ पे एक कंडीशन दे दिया है कि three A minus four B plus five X equal to C, और क्वेश्चन क्या पूछा है, फाइंड द Matrix एक्स। तो हमें ये इक्वेशन यूज़ करके Matrix एक्स को फाइंड आउट करना है। बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ कि जो इक्वेशन दिया है ना उसको सिंप्लीफाई करके मैं वहाँ से Matrix एक्स लिखता हूँ, तो वो ईजी हो जाएगा। देखो मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे, आपको फाइव एक्स चाहिए Matrix ना, तो मैं देखो फाइव एक्स को यहाँ पर ही लिखता हूँ, this is equal to, equal to के बाद देखो आपको Matrix सी दिया है। अब जो रिमेनिंग Matrix है उसको वहाँ पर शिफ्ट कर दो, तो देखो ये माइनस फोर बी है, जब वहाँ पे शिफ्ट होगा तो ये प्लस फोर बी हो जाएगा, ठीक है। और ये जो थ्री ए है उसे वहाँ पर शिफ्ट करोगे तो ये हो जाएगा आपका देखो माइनस थ्री ए। ये वैसे लिखना है आपको। हमें क्या चाहिए, Matrix एक्स चाहिए, तो ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, this X will be equal to five यहाँ पर जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा, तो वन बाय फाइव, और यहाँ पे ब्रैकेट में क्या आएगा आपका Matrix सी प्लस आएगा देखो आपका फोर बी, और ये माइनस आएगा आपका देखो यहाँ पर थ्री ए। अब इजी है निकालना, तो मैं देखो यहाँ पर निकालता हूँ वैल्यू इसका, ये जाएगा x is equal to आपका वन बाय फाइव, तो एज इट इज़ रहने वाला है, ब्रैकेट दोगे आप, अब ब्रैकेट में आपको लिखना है C plus four B minus three A. तो पहले Matrix सी लिखता हूँ मैं। तो Matrix सी देखो हमें यहाँ पर दिया हुआ है टू माइनस वन और यहाँ पर देखो माइनस थ्री है और यहाँ पर हमें दिया है four minus four and this is six. ये हो गया हमारा Matrix C. Then plus four B है तो प्लस आएगा, फिर फोर आएगा और यहाँ पर आपको लिखना है Matrix बी। Matrix बी दिया है क्वेश्चन में माइनस वन फोर वन और सेकेंड रो है देखो यहाँ पर माइनस टू टू और ये फाइव है। Then this close हो गया Matrix. फिर क्या लिखा है माइनस थ्री ए, तो हम यहाँ पे लिखेंगे माइनस थ्री इंटू, अब आप यहाँ लिखोगे Matrix ए का वैल्यू। तो Matrix ए आपको कितना दिया है देखो यहाँ पर वन थ्री और ये माइनस सिक्स हो गया and this is minus two minus five और ये हो गया देखो हमारा ज़ीरो, ठीक है, this way. और यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज कर दो because one by five multiplied है सबको। So this is equal to, ये हो जाएगा matrix X equal to one by five as it is रहेगा। Matrix को सिंप्लीफाई करते हैं तो जहाँ पर मल्टीप्लिकेशन रहेगा पहले वो मल्टीप्लिकेशन कर लेंगे हम। तो देखो ये आपका जो Matrix है एज it is रहेगा two minus one minus three और यहाँ पर है फोर माइनस फोर, ये देखो सिक्स है एज it is रहेगा, प्लस का प्लस रहेगा। अब देखो जो एलिमेंट फोर है तो एलिमेंट फोर जो है ये Matrix के ईच एलिमेंट से मल्टीप्लाइड होगा। तो हम फोर को ईच एलिमेंट से मल्टीप्लाई कर, करते हैं, देखते हैं क्या क्या आता है। फोर इंटू माइनस वन तो minus four, four into four देखो सिक्सटीन, फोर वन ज़ा फोर हो जाएगा, four into minus two so minus eight, four into two eight, four five ज़ा देखो आपका हो गया ये ट्वेंटी, this way. Next देखो आपको दिया है माइनस, तो माइनस साइन को हम एज इट इज़ लिखेंगे और प्लस थ्री से ईच एलिमेंट को मल्टीप्लाई कर देंगे। तो माइनस बाहर ही है, थ्री से आप मल्टीप्लाई करो, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा देखो नाइन हो जाएगा, थ्री इंटू माइनस सिक्स तो माइनस एटीन हो जाएगा, थ्री इंटू माइनस टू तो माइनस सिक्स हो जाएगा, थ्री इंटू माइनस फाइव तो माइनस फिफ्टीन हो जाएगा, थ्री इंटू जीरो तो ये हो जाएगा देखो आपका जीरो और ये ब्रैकेट क्लोज कर दो this way. तो यहाँ से देखो हमें मिलेगा x is equal to one by five, ठीक है। सिंप्लीफाई करते जाओ आप Matrix. पहले हम ये दोनों Matrix को ऐड करेंगे, बाद में सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो पहले ऐड करो और आपको पता है ऐड कैसे करना है, करस्पॉन्डिंग एलिमेंट ऐड होता है। देखो यहाँ पर टू प्लस माइनस फोर तो माइनस टू आएगा, फोर प्लस माइनस एट तो फोर माइनस एट कितना हो जाएगा, माइनस फोर हो जाएगा, माइनस वन प्लस सिक्सटीन तो ये देखो आपका हो जाएगा fifteen, minus four plus eight तो ये फोर आएगा, then minus three plus four one हो जाएगा, सिक्स प्लस ट्वेंटी तो ये हो जाएगा देखो आपका ट्वेंटी सिक्स, और ये फिर माइनस है, ये Matrix एज इट इज़ रहेगा आपका थ्री नाइन माइनस एटीन और ये माइनस सिक्स माइनस फाइव और यहाँ पर देखो ज़ीरो है। नेक्स्ट स्टेप में सिंप्लीफाई करता हूँ तो ये हो जाएगा x is equal to one by five bracket में देखो सब्ट्रैक्शन करना है दोनों Matrix का, तो माइनस टू माइनस थ्री, तो लिख दो आप यहाँ पर माइनस फाइव हो जाएगा, minus four minus minus plus six, तो माइनस फोर प्लस सिक्स आपका टू आएगा यहाँ पे, फिफ्टीन माइनस नाइन तो सिक्स आएगा, four minus minus plus fifteen तो फोर प्लस फिफ्टीन ये नाइनटीन हो गया देखो आपका, one minus minus plus eighteen, one minus minus eighteen तो वन प्लस एटीन हो जाएगा, तो यहाँ पे लिख दो आप nineteen, twenty six minus zero, so write here twenty six bracket close. So this x equal to, अगर आपने यहाँ तक लिखा तो भी करेक्ट है, अगर आपको फर्दर सिंप्लीफाई करना है तो वन बाय फाइव से ईच एलिमेंट को मल्टीप्लाई कर दो, तो यहाँ पर देखो क्या मिलेगा आपको, माइनस फाइव अपॉन फाइव तो माइनस वन हो जाएगा, टू अपॉन फाइव तो लिख दो two by five, six upon five हो जाएगा ये, तो write six upon five, nineteen upon five हो जाएगा देखो आपका ये, और यहाँ पे क्या आएगा नाइनटीन अपॉन फाइव, यहाँ पर भी देखो आएगा आपका ट्वेंटी सिक्स अपॉन फाइव यहाँ पर आएगा आपका, ठीक है। तो ये आंसर हो गया Matrix एक्स का वैल्यू। तो हमने देखो ये क्वेश्चन सॉल्व कर दिया। तो ये क्वेश्चन अगर आपको बोर्ड एग्जाम में आएगा तो थ्री मार्क्स के लिए पूछ सकते हैं। देखो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखो क्या दिया है, इफ Matrix ए दिया है, थ्री बाई थ्री का Matrix है, क्वेश्चन आपको पूछ रहा है find A transpose the whole transpose, यानी कि सबसे पहले जो गिवन Matrix ए है उसका आपको ट्रांसपोज निकालना है और ट्रांसपोज निकालने के बाद जो आंसर आएगा उसका अगेन आपको ट्रांसपोज निकालना है। तो मैं सॉल्व करता हूँ। तो देखो मैंने यहाँ पे Matrix ए लिखा हुआ है, तो सबसे पहले मैं फाइंड आउट करूँगा ए ट्रांसपोज। तो I will write here A transpose. आपको पता ही है क्या रहता है transpose. Transpose of a matrix is obtained by changing row element with column element. बहुत ही सिंपल है। Matrix ए का अगर आपको ट्रांसपोज लिखना है, देखो आप क्या करोगे, जो फर्स्ट रो का एलिमेंट है ना उसे फर्स्ट कॉलम में लिख दोगे। फर्स्ट रो का एलिमेंट क्या है सेवन थ्री वन, तो वो फर्स्ट कॉलम बन जाएगा आपका seven three one. Exactly same way जो सेकेंड रो का एलिमेंट है वो सेकेंड कॉलम बन जाएगा। तो सेकेंड रो का एलिमेंट है minus two minus four one, तो वो कॉलम में आ जाएगा minus two minus four one. And third row element five nine one, write as a third column element, तो ये हो जाएगा आपका फाइव नाइन वन, दिस वे। तो Matrix ए का ट्रांसपोज हो गया ये ए ट्रांसपोज। अब क्या पूछ रहा है, ए ट्रांसपोज का अगेन ट्रांसपोज निकालो। तो अगेन हम इसका ट्रांसपोज ले लेंगे, तो A transpose the whole transpose लिख दो, this is equal to same thing, वही प्रोसेस आपको करना है। First row element write as a first column, ये हो जाएगा आप सेवन माइनस टू फाइव हो जाएगा। Second row write as a second column, ये हो जाएगा आपका three minus four nine, and third row write as a third column, तो देखो आपका वन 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 आएगा। तो अगर आप इसे कंपेयर करोगे ना, सेम देखो Matrix ए मिला आपको seven three one minus two minus four one and five nine one. इसका मीनिंग क्या हुआ, ये आपका इक्वल टू ए हो गया। That means A transpose the whole transpose is equal to matrix itself आता है।
तो देखो हमने ये क्वेश्चन नंबर सिक्स को भी सॉल्व कर दिया। नाउ सी क्वेश्चन नंबर एट देखो मैं ले रहा हूँ यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर एट आपको दिया है फाइंड एक्स वाई जेड। तो हमें एलिमेंट एक्स वाई जेड का वैल्यू फाइंड आउट करना है। इफ आपको यहाँ पर थ्री बाई थ्री का Matrix दिया है is a skew symmetric Matrix. तो क्वेश्चन में मेंशन किया है कि जो गिवन Matrix है वो स्क्यू सिमेट्रिक है। So what is the value of X Y and Z. ठीक है, बहुत ही सिंपल है, जस्ट आपको पता होना चाहिए कि स्क्यू सिमेट्रिक Matrix का डेफिनेशन क्या होता है। तो अगर आपको स्क्यू सिमेट्रिक Matrix का डेफिनेशन आता है तो आप इजीली सॉल्व कर सकते हो इसे। डेफिनेशन नहीं आता है तो मैं आपको बता रहा हूँ। A Matrix, we can say a square Matrix A is equal to A I J is said to be skew symmetric. Condition देखो यहाँ पे, फर्स्ट कंडीशन होता है A I I equal to zero. A I I का मीनिंग होता है diagonal element, that means A one one, A two two, A three three, ये वैल्यू जीरो होना चाहिए। देखो A one one, A two two, A three three value zero है, पहला कंडीशन। सेकंड कंडीशन होता है स्क्यू सिमेट्रिक Matrix का, ये देखो कंडीशन है A I J is equal to minus A J I होता है। तो यहाँ पे ए आई जे का मतलब आई रो जे कॉलम हो गया, और यहाँ पे क्या लिखा है माइनस ए जे आई, तो ये जे क्या हो गया, रो बन गया और आई आपका कॉलम बन गया यहाँ पे। तो ये दो कंडीशन है। तो पहला कंडीशन देखो A I I, A one one, A two two, A three three, zero मिल रहा है, सेटिस्फाई हो रहा है कंडीशन। अब ये सेकंड कंडीशन यूज़ करके आपको एक्स वाई जेड का वैल्यू मिलेगा। तो मैं सेकंड कंडीशन यूज़ करता हूँ। तो देखो यहाँ पे लिखेंगे हम लोग A one two is equal to minus A two one हो जाएगा, ये कंडीशन है। A one two is equal to minus A two one, skew symmetric Matrix का कंडीशन है। तो ए वन टू कितना दिया है, element of first row second column कितना है, देखो यहाँ पर माइनस फाइव आई दिया है, is equal to minus A two one. A two one कितना है देखो यहाँ पे, ए टू वन यहाँ पे वाई है, element of second row first column, आप लिखोगे माइनस है बट यहाँ पे तो माइनस वाई हो गया ये, ठीक है। अब यहाँ से आपको y का वैल्यू मिल जाएगा, माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा, तो आपको यहाँ से y का वैल्यू कितना मिल जाएगा, फाइव आई। ये देखो आपका फर्स्ट पार्ट हो गया। सेम वे अब मैं सेकंड कंडीशन यूज़ करता हूँ। देखो यहाँ पर ए वन थ्री, हाँ A one three equal to minus A three one होता है, ये कंडीशन है स्क्यू सिमेट्रिक Matrix का। So A one three means element of first और third column, element of first row और थर्ड कॉलम कितना दिया है आपको, देखो यहाँ पर एक्स दिया है, this is equal to minus as it is. A three one means element of third row first column, तो थर्ड रो फर्स्ट कॉलम का एलिमेंट आपको दिया है थ्री बाई टू, लिख दो आप यहाँ पर थ्री बाई टू, देखो आपको एक्स का वैल्यू भी मिल गया है minus three by two. Next और एक कंडीशन है A two three is equal to होता है माइनस ए थ्री टू।
A two three element of second row third column, element of second row third column कितना आएगा, z, and this is equal to minus as it is. A three two का मीनिंग होता है element of third row second column, तो element of third row second column कितना दिया है, माइनस रूट टू, तो लिख दो यहाँ पर माइनस रूट टू, तो z का वैल्यू क्या आएगा आपका, प्लस रूट टू हो जाएगा। तो हमें देखो आंसर मिल गया है, value of x is minus three by two, value of y is five i and value of z is root two. तो हमने देखो क्वेश्चन नंबर एट भी सॉल्व कर दिया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आइदर टू मार्क्स या तो फिर थ्री मार्क्स के लिए आ सकता है बोर्ड एग्जाम में। नाउ सी देखो मैंने नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिया है एक्सरसाइज 2.2 का क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 में आपको three x minus y is equal to एक टू बाई टू का Matrix दिया है and then x minus three y is equal to again आपको टू बाई टू का Matrix दिया है। तो यहाँ पर क्वेश्चन आपको पूछ रहा है कि find matrix x and y. तो ये जो x एंड y है ये Matrix है, एलिमेंट नहीं है। तो जो गिवन Matrix है वो टू बाई टू का Matrix है, तो जो Matrix x एंड y हमें फाइंड आउट करना है वो भी आपका टू बाई टू का Matrix रहेगा। तो बहुत ही सिंपल है, सिंस देखो आपको ये जो दिया है Matrix वो इक्वेशन के फॉर्म में दिया हुआ है, तो मैं क्या करता हूँ इसे मैं ले लेता हूँ देखो इक्वेशन नंबर वन और इसे मैं ले लेता हूँ इक्वेशन नंबर टू। जैसे हम नॉर्मली साइमल्टेनियस इक्वेशन को सॉल्व करते हैं एग्जैक्टली सेम वे हम Matrices को भी साइमल्टेनियस इक्वेशन के जैसे सॉल्व करेंगे। तो बहुत ही सिंपल है, देखो थ्री एक्स माइनस वाई है और ये एक्स माइनस थ्री वाई है, तो यहाँ पर देखो आपको दिया है प्लस थ्री एक्स और यहाँ पर दिया है एक्स। तो अगर मैं क्या करूँ इक्वेशन नंबर टू को अगर मैं थ्री से मल्टीप्लाई कर दूँ तो ये भी थ्री एक्स हो जाएगा। तो बाद में अगर मैं सब्ट्रैक्ट करूँगा equation number one minus this तो ये three x three x cancel हो जाएगा और वहाँ से आपको y का वैल्यू मिल जाएगा। तो पहले आप क्या करो मल्टीप्लाई इक्वेशन टू बाय थ्री लिखता हूँ, देखो मैं यहाँ पे, so I will write here multiply, हाँ मल्टीप्लाई इक्वेशन टू बाय थ्री से मल्टीप्लाई करना है। तो बोथ साइड आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा सिंस इक्वेशन है ये, तो x को थ्री से मल्टीप्लाई करोगे थ्री इंटू देखो x हो जाएगा माइनस थ्री वाई को थ्री से इंटू किया तो ये हो जाएगा आपका nine y, this is equal to, इसे थ्री से इंटू करना है तो Matrix को थ्री से इंटू करना है, दैट मीन्स ईच एलिमेंट को आपको थ्री से इंटू करना पड़ेगा। तो three into zero zero, three into zero zero, three into minus one minus three, three into minus one, ये माइनस थ्री हो गया दिस वे। अब इसे मैं दे देता हूँ देखो इक्वेशन नंबर थ्री दे देता हूँ। अब जस्ट हम सब्ट्रैक्शन करेंगे, इक्वेशन नंबर वन में भी देखो प्लस थ्री एक्स है, इक्वेशन नंबर थ्री में भी देखो प्लस थ्री एक्स है, तो इक्वेशन वन माइनस थ्री कर दो या थ्री माइनस वन आपको आंसर मिल जाएगा। So I will write here equation one minus, मैं देखो यहाँ पर थ्री करता हूँ, देखते क्या आता है। तो लेफ्ट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड से सब्ट्रैक्ट करेंगे, राइट हैंड साइड को राइट हैंड साइड से। तो देखो लेफ्ट हैंड साइड क्या दिया इक्वेशन वन का, three x minus y, subtraction करना है तो ब्रैकेट जाएगा, और इक्वेशन नंबर थ्री आपका है थ्री एक्स माइनस देखो यहाँ पे nine y is equal to, Then again equation number one right hand side matrix है one minus one, this is minus one one subtraction. Again यहाँ पर Matrix इक्वेशन नंबर थ्री का देखो right hand side matrix zero zero, this is minus three और यहाँ पर भी माइनस थ्री है। सिंप्लीफाई करेंगे हम लोग। सो ये हो गया देखो आपका three x minus y, minus bracket open होगा, so minus three x minus minus तो प्लस हो जाएगा देखो आपका ये nine y is equal to subtraction कर दो, वन माइनस जीरो तो वन आएगा, minus one minus minus plus three तो थ्री माइनस वन क्या हो जाएगा आपका two, minus one minus zero तो माइनस वन हो गया, one minus minus plus three तो वन प्लस थ्री क्या हो जाएगा देखो आपका ये फोर हो जाएगा, और ये आपका plus three x minus three x cancel हो गया, तो हमें क्या मिल रहा है देखो यहाँ पर minus y plus nine y, तो minus one y plus nine y is plus eight y आएगा, दिस इज इक्वल टू, और यहाँ पर राइट हैंड साइड आपका Matrix बच रहा है one two minus one four, हाँ one two this is minus one और ये हो गया आपका देखो फोर, बट हमें तो y फाइंड आउट करना है, तो ये हो जाएगा हमारा y is equal to eight, वहाँ पर जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा, पता है आपको, so this is one by eight into one two और ये minus four minus one four, तो यहाँ से देखो आपको y मिल जाएगा, y is equal to each element को वन बाई एट से मल्टीप्लाई करना है, तो हमारा ये Matrix आएगा देखो one by eight first element, two by eight तो टू बाई एट रिड्यूस किया तो वन बाई फोर हो जाएगा, ठीक है, minus one into one by eight, so this is minus one by eight, और ये one by eight into four तो फोर बाई एट, तो कितना हो जाएगा आपका four by eight one by two हो जाएगा दिस वे। तो ये हमारा रिक्वायर्ड Matrix y हो गया, बट हमें Matrix x भी निकालना है। अब सिंपल है, जस्ट क्या करो आप Matrix y का जो वैल्यू मिला है उसे पुट कर दो आइदर इक्वेशन वन में या तो फिर टू में, जो आपको इजी लगे। तो मैं क्या करता हूँ Matrix y का जो वैल्यू है ना इसे मैं पुट करूँगा इक्वेशन नंबर वन में, तो वहाँ से मुझे सॉल्यूशन आ जाएगा। So what I will do here, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ पुट Matrix, हाँ हम यहाँ पे लिखेंगे put matrix y in equation, हाँ put matrix y in equation number one में देखो मैं पुट करता हूँ। सो देखते हैं यहाँ से क्या हमें सॉल्यूशन मिलेगा। तो y का वैल्यू यहाँ पे पुट करोगे तो इक्वेशन वन क्या देखो आपका थ्री एक्स माइनस वाई के प्लेस पे आपको ये लिखना है, हाँ तो थ्री एक्स माइनस वाई के प्लेस पे लिखोगे one by eight minus one by eight, this is one by four और यहाँ पर आपका हो गया one by two. Three x minus y का वैल्यू लिखा is equal to, is equal to के बाद क्या दिया है सेम Matrix कॉपी कर दो वन माइनस वन और यहाँ पर देखो माइनस वन वन दिया हुआ है, ठीक है। हमें तो x निकालना है तो मैं थ्री एक्स को यहाँ पर रखूँगा और बाकी जो Matrix उधर शिफ्ट कर दूंगा मैं, तो ये तो Matrix एज इट इज़ रहेगा आपका, देखो यहाँ पे one minus one minus one one, ठीक है।
अब ये जो Matrix है उसे हमें वहाँ पे शिफ्ट करना है राइट हैंड साइड में, तो यहाँ पर देखो माइनस साइन है, तो जब Matrix वहाँ पे शिफ्ट होगा तो पॉजिटिव हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ प्लस, और ये है आपका one by eight, this is one by four, यहाँ पे माइनस वन बाई एट, और ये देखो आपका हाफ है। जस्ट आपको सिंप्लीफाई करना है, आंसर आएगा। तो मैं देखो यहाँ पर आपको सिंप्लीफिकेशन करके बताता हूँ इसका। So this will be three x is equal to, ठीक है, करस्पॉन्डिंग एलिमेंट ऐड करना है one plus one by eight. मैं यहाँ पे लिख के बताता हूँ आपको, one plus one by eight, then this one minus one plus one by four, तो यहाँ पे minus one plus one by four, next minus one plus minus minus, तो minus one minus one by eight, minus one minus one by eight, then one plus half है देखो यहाँ पे, तो लिख दो वन प्लस हाफ। अब जस्ट देखो सिंप्लीफाई करें क्या आता है। So this three x is equal to cross multiply होगा, सो ये हो जाएगा आपका देखो nine by eight, cross multiply किया तो फोर वन ज़ा माइनस फोर, माइनस फोर और ये प्लस वन, तो ये हो जाएगा देखो आपका माइनस थ्री बाई फोर हो जाएगा this way. Then minus one minus one by eight cross multiply, so minus eight minus one, तो ये माइनस नाइन बाई एट हो जाएगा आपका। वन प्लस हाफ, टू वन ज़ा वन, टू वन ज़ा टू प्लस वन, तो ये हो जाएगा देखो आपका थ्री बाई टू। यहाँ तक क्लियर हो गया है। हमें x फाइंड आउट करना है Matrix x, हाँ, तो ये हो जाएगा देखो आपका x is equal to, अब देखो थ्री यहाँ पर मल्टीप्लाइड है, तो जब मैं राइट हैंड साइड में शिफ्ट करूँगा तो वो डिवाइड हो जाएगा, तो थ्री यहाँ पर जाएगा तो वन बाई थ्री हो जाएगा, तो वन बाई थ्री से मैं ईच एलिमेंट को मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो one by three into nine by eight, तो कैंसिल होकर के ये देखो आपका थ्री बाई एट आ जाएगा। Then one by three into minus three by three, three three cancel, minus one by four हो जाएगा ये, this is minus one by four. Then one by three से माइनस नाइन बाई एट को मल्टीप्लाई करो, सो थ्री थ्री ज़ा नाइन, कैंसिल होकर के ये माइनस देखो यहाँ पर थ्री बाई एट आ जाएगा। देन वन बाई थ्री से थ्री बाई टू को मल्टीप्लाई करो, थ्री थ्री कैंसिल, और आपको कितना मिल जाएगा यहाँ पर वन बाई टू। तो ये देखो हमें Matrix एक्स मिल गया है और हमें Matrix वाई तो पहले से ही मिला हुआ है यहाँ पर देखो। तो Matrix एक्स हो गया आपका three by eight minus one by four minus three by eight half, और Matrix वाई क्या मिला one by eight one by four minus one by eight one by two. So बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आइदर थ्री मार्क्स या तो फिर फोर मार्क्स के लिए बोर्ड एग्जाम में पूछ सकते हैं ये। नाउ सी क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखो दिया है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है find unknown variable x y and z, और हमें एक Matrix दिया है इक्वेशन के फॉर्म में। तो देखो Matrix आपको दिया है two x plus y minus one one three four y four plus minus one six four three zero three है, and this is equal to three five five six eighteen and seven. तो हमें ये Matrix इक्वेशन सॉल्व करना है और वहाँ से unknown variable x y z का वैल्यू निकालना है। बहुत ही सिंपल है। देखो लेफ्ट हैंड साइड में दो Matrix का एडिशन दिया हुआ है और आपको मालूम है हम Matrix को ऐड कैसे करते हैं, करस्पॉन्डिंग एलिमेंट को ऐड करते हैं। सो मैं देखो यहाँ पे करस्पॉन्डिंग एलिमेंट को ऐड करता हूँ, टू एक्स प्लस वाई, हाँ टू एक्स प्लस वाई किससे ऐड होगा, देखो माइनस वन से।
Then this minus one plus किससे ऐड होगा, सिक्स से ऐड हो जाएगा, ठीक है। देन ये प्लस वन देखो आपका ऐड हो जाएगा फोर से, करस्पॉन्डिंग एलिमेंट को ऐड करना है, बीच में प्लस दिया हुआ है। देन देखो यहाँ पे ये आपका थ्री है, ऐड हो जाएगा देखो यहाँ पर प्लस थ्री से, एंड देन ये फोर वाई देखो आपका ऐड हो जाएगा यहाँ पर ज़ीरो, और यहाँ पर देखो फोर दिया है, ऐड हो जाएगा थ्री से, और राइट हैंड साइड आपका एज इट इज़ रहेगा बिकॉज वो सिंगल Matrix है। Three five five, this is six eighteen, और यहाँ पर देखो आपको दिया है सेवन। अब मैं इसे सिंप्लीफाई करूँगा, देखते हैं यहाँ पर क्या आता है। Two x plus y minus one, ये तो एज इट इज़ रहेगा, कोई सिंप्लीफाई नहीं होगा। माइनस वन प्लस सिक्स, तो हमें यहाँ पर फाइव मिलेगा। फोर प्लस वन फाइव हो जाएगा, थ्री प्लस थ्री देखो सिक्स हो जाएगा, और ये हो जाएगा आपका four y, four plus three seven हो जाएगा, and this is equal to right hand side का Matrix एज इट इज़ रहेगा। दिस इज थ्री, ये फाइव हो गया, ये फाइव हो गया, सिक्स एटीन, और ये देखो आपका हो गया सेवन। अब लेफ्ट हैंड साइड देखो आपका two by three, two rows and three column है। राइट हैंड साइड भी टू बाई थ्री का Matrix है, और आपको पता है जब दो Matrix इक्वल होता है तो करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स भी इक्वल होता है। तो I will write here therefore by equality, हाँ हम यहाँ पे लिखेंगे therefore by equality of matrices लिखोगे आप, हाँ by equality of matrices corresponding element equal होगा, तो ये हो जाएगा देखो आपका two x plus y minus one will be equal to क्या आएगा थ्री। थोड़ा और सिंप्लीफाई कर दो तो ये हो जाएगा two x plus y is equal to minus one वहाँ पे जाएगा तो थ्री प्लस वन देखो फोर हो जाएगा। मैं इसे देता हूँ इक्वेशन नंबर वन। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग यहाँ पर, यहाँ पर देखो आपको फोर वाई दिया है, तो ये four y will be equal to eighteen आएगा, तो आप लिख दो यहाँ पर four y is equal to कितना आएगा एटीन करस्पॉन्डिंग एलिमेंट। तो यहाँ से देखो हमें y का वैल्यू मिल जाएगा, so therefore y is equal to eighteen by four हो जाएगा। एटीन बाई फोर को हम रिड्यूस कर सकते हैं, so this will be two nine ज़ा और ये टू टू ज़ा, तो देखो हमें अननोन वेरिएबल y का वैल्यू कितना मिल रहा है नाइन बाई टू मिल रहा है। अब जो इक्वेशन नंबर वन है, इक्वेशन नंबर वन में है two x plus y minus, equation number one है two x plus y equal to four, तो y का वैल्यू पता है, सब्स्टिट्यूट कर दो, x का वैल्यू मिल जाएगा। तो I will write here put, हम लिखेंगे put y is equal to nine by two in equation number one. तो इक्वेशन नंबर वन देखो है यहाँ पर है टू एक्स प्लस वाई है और y का वैल्यू नाइन बाई टू है and this is equal to कितना है फोर दिया हुआ है। सिंप्लीफाई करते हैं हम लोग, तो ये हो जाएगा आपका two x is equal to four minus nine by two हो जाएगा।
So this is two x is equal to cross multiply कर दो, फोर टू ज़ा एट, एट माइनस नाइन, तो ये माइनस वन बाई टू हो जाएगा। बट हमें तो एक्स का वैल्यू चाहिए। So this x is equal to minus one by two into two यहाँ पर मल्टीप्लाइड है तो राइट साइड में जाएगा तो वो डिवाइड हो जाएगा, यानी कि वन बाई टू हो जाएगा। तो एक्स का वैल्यू कितना मिलेगा आपको, माइनस वन बाई फोर मिलेगा। तो क्वेश्चन में आपको क्या पूछा था, find the value of x and y. So value of x is minus one by four and value of y is nine by two. तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी हमने सॉल्व कर दिया। नाउ सी क्वेश्चन नंबर 15 देखो हमें दिया है एक्सरसाइज 2.2 का लास्ट क्वेश्चन है, वर्ड प्रॉब्लम है। तो क्वेश्चन नंबर 15 में हमें दिया है Matrix ए दिया है, देखो यहाँ पे सेल्स दिया है इन रुपीज़ में, और Matrix ए जो है वो जुलाई मंथ का सेल्स रिप्रेजेंट करता है by the two shop owner. आपको दिया है सुरेश, फर्स्ट रो रिप्रेजेंट करेगा sales made by the Suresh and second row represents sales made by Ganesh. और यहाँ पे बुक का देखो, अ, सेल है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और Maths का बुक है, ठीक है। सेम वे आपको अगस्त मंथ का देखो सेल्स आपको दिया है इन रुपीज़ में। अगेन देखो ये फर्स्ट रो जो है represent sales made by Suresh and the second row represent sales made by the Ganesh. Okay, ठीक है, ये हमें दिया है। तो क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है आपको, क्वेश्चन है find the increase in the sales in rupees from July month to August month. So जुलाई से लेकर के अगस्त में कितना सेल्स इंक्रीज हुआ वो आपको फाइंड आउट करना है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। अगस्त मंथ का सेल माइनस जुलाई मंथ का सेल आपको मिल जाएगा increase in the sales from July to August. तो जस्ट फाइंड आउट करो। तो हम यहाँ पे लिखेंगे देयरफॉर बी माइनस ए, हाँ जस्ट आप सब्ट्रैक्शन कर दो Matrix का, आपको आंसर आ जाएगा बी माइनस ए। तो Matrix बी देखो सिक्स सिक्स यहाँ पर फाइव जीरो है, ये देखो आपका सेवन थाउजेंड है यहाँ पे, दिस इज सेवन जीरो, ये डबल फाइव है, ये सेवन फाइव डबल जीरो है। फिर यहाँ पर देखो आपका एट नाइन जीरो फाइव है और यहाँ पे टेन थाउजेंड टू हंड्रेड है, ठीक है। हमें सब्ट्रैक्ट करना है Matrix ए को यहाँ से। तो Matrix ए आपको दिया है, देखो ये फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड है, फिर यहाँ पर सिक्स सिक्स फाइव जीरो है और यहाँ पर देखो आपका सिक्स सेवन फाइव जीरो है और ये देखो आपका सेवन जीरो फाइव फाइव है। यहाँ पर हमें दिया है एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड और ये है आपका एट नाइन जीरो फाइव। सो देखते हैं हम सब्ट्रैक्शन करके क्या Matrix मिलता है। So this is equal to, ठीक है। अभी आपको मालूम है सब्ट्रैक्शन करते हैं Matrix का। अभी आपको पता है कि हम Matrix का सब्ट्रैक्शन कैसे करते हैं, करस्पॉन्डिंग एलिमेंट को सब्ट्रैक्ट करोगे हम, यानी कि six six five zero minus five thousand six hundred. देखो ऐसे लिखना है आपको, सिक्स सिक्स फाइव जीरो माइनस आप लिखोगे five thousand six hundred. Same way देखो यहाँ पे सेवन जीरो फाइव फाइव माइनस लिखोगे सिक्स सेवन फाइव जीरो और यहाँ पर देखो आपका एट नाइन जीरो फाइव माइनस लिखोगे एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड। सेम वे देखो सेकेंड रो आपका ये हो जाएगा सेवन थाउजेंड यहाँ पर माइनस सिक्स सिक्स फाइव ज़ीरो है और यहाँ पर देखो seven thousand five hundred minus seven zero five five और यहाँ पर देखो आपका है टेन थाउजेंड टू हंड्रेड माइनस है एट नाइन ज़ीरो फाइव। तो देखते हैं सब्ट्रैक्शन करके क्या आता है। देखो सब्ट्रैक्शन करता हूँ मैं six six five zero minus five thousand six hundred, तो आपको यहाँ से मिल जाएगा वन ज़ीरो फाइव ज़ीरो। हाँ, सो लिख दो वन थाउजेंड फिफ्टी, सब्ट्रैक्शन करके चेक कर लो। देन देखो seven thousand fifty five minus six thousand seven hundred fifty, तो ये सब्ट्रैक्ट करोगे तो आपको मिलेगा यहाँ पर थ्री ज़ीरो फाइव। नेक्स्ट वैल्यू देखो eight nine zero five minus eight thousand five hundred, तो यहाँ से आपको मिलेगा फोर हंड्रेड फाइव मिल जाएगा। सेकेंड रो देखो seven thousand minus six six five zero, तो थ्री फिफ्टी आ जाएगा, सो लिख दो यहाँ पर आप three fifty. Seven thousand five hundred minus seven thousand fifty five, तो आपको मिलेगा यहाँ से फोर फोर्टी फाइव मिल जाएगा। Then the next one ten thousand two hundred minus eight nine zero five, तो आपको यहाँ से मिलेगा वन टू नाइन फाइव मिल जाएगा। ठीक है, ये देखो वैल्यूज़ मिल गया हमें। अब ये जो वैल्यूज़ मिला है बी माइनस ए का वैल्यू है, और ये फर्स्ट किसका था, ये सुरेश का सेल्स वैल्यू था, और ये जो है गणेश का सेल्स वैल्यू है। ठीक है, ये हमने लिख दिया। सब्जेक्ट आपको पता है, ये फिजिक्स था, ये केमिस्ट्री था और ये मैथ्स का था। तो जो भी हमें यहाँ पे सेल्स वैल्यू मिला है वो रुपीज़ में मिला है, तो आप इसे वर्ड में लिख सकते हो। देखो sales made by shop owner Suresh, क्या सेल्स मेड किया उसने, फिजिक्स में रुपीज़ वन थाउजेंड फिफ्टी का, केमिस्ट्री में rupees three thousand three hundred five का, एंड फिर यहाँ पर देखो, अ, मैथ्स में जो है रुपीज़ फोर हंड्रेड फाइव। तो मैं फाइनल आंसर कैसे लिखता हूँ, फाइनल आंसर आप लिखोगे इंक्रीज, हाँ हम यहाँ पे लिखेंगे इंक्रीज इन सेल्स, हाँ increase in sales of, subject क्या है फिजिक्स, ठीक है, increase in sales of physics. फिर यहाँ पर देखो आपको दिया है केमिस्ट्री, सब्जेक्ट दिया है फिजिक्स केमिस्ट्री, एंड यहाँ पर लिखा है मैथमेटिक्स, ठीक है, physics chemistry mathematics. So increase in sales of physics chemistry and mathematics by, मैं क्या लिखूंगा यहाँ पर सुरेश, क्या आएगा रुपीज़ लिख दोगे वन थाउजेंड फाइव ज़ीरो, फिर थ्री ज़ीरो फाइव एंड फोर ज़ीरो फाइव, यहाँ पर लिख दो आप रेस्पेक्टिवली। ठीक है, ये हो गया आपका रिस्पेक्टिवली। सेम वे आप यहाँ पे लिखोगे इंक्रीज, हम यहाँ पे लिखेंगे इंक्रीज इन सेल्स, हाँ increase in sales of same thing physics, subject जो दिया है फिजिक्स केमिस्ट्री, ठीक है, physics chemistry and mathematics book, ठीक है, फिजिक्स केमिस्ट्री एंड लिखेंगे mathematics book by shop owner Ganesh, लिख दो यहाँ पे बाय गणेश। कितना आएगा देखो यहाँ पे रुपीज़ लिखेंगे हम three fifty, then rupees four four five, और यहाँ पे क्या लिखोगे रुपीज़ ऑफ वन टू नाइन फाइव, यहाँ पे लिख दो रेस्पेक्टिवली, ठीक है, दिस वे। तो ये आपका फाइनल आंसर है। तो फर्स्ट सब क्वेश्चन हमने सॉल्व कर दिया, अब हम सेकंड सब क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे।
Now see here question number 15 का देखो सेकंड सब क्वेश्चन हमें पूछ रहा है, if both book shops get 10% profit in the month of August 2017, find the profit for each book seller in that month. तो अगस्त मंथ में कितने का प्रॉफिट हो रहा है? 10% का प्रॉफिट हो रहा है। तो question is find the profit of each book seller in that particular month. तो ये देखो आपका अगस्त मंथ है and this, this first row represent sales made by Suresh आपको दिया हुआ है, ठीक है, सेल्स मेड बाय सुरेश। और जो सेकंड यहाँ पर दिया हुआ है row, this represents sales made by Ganesh, आपको क्वेश्चन में मेंशन किया हुआ है। और हमें बोल रहा है कि 10% का प्रॉफिट है in the month of August, तो हमें वो प्रॉफिट फाइंड आउट करने के लिए बोल रहा है। बहुत ही सिंपल है। तो देखो यहाँ पर जो आपको Matrix बी दिया है ना, वो प्रॉफिट Matrix है। क्या दिया देखो आपको 6650 और यहाँ पर दिया है 7055 है। Then देखो यहाँ पे 8905 दिया है और यहाँ पर 7000 देखो लिखा हुआ है और ये 7500 है और यहाँ पर आपको दिया है 10200। This way profit कितने का दिया है? 10%। तो 10% का प्रॉफिट हम लेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे लिखेंगे 10% ऑफ ये वैल्यू का प्रॉफिट है ना, Matrix बी में जितना वैल्यू है, तो 10% ऑफ बी Matrix हम यहाँ पे लिखेंगे, 10% ऑफ बी Matrix. बहुत ही सिंपल है। तो ये हो जाएगा प्रॉफिट इज इक्वल टू, हाँ मैं लिखूंगा प्रॉफिट इज इक्वल टू 10%, तो 10% मतलब टेन अपॉन हंड्रेड हो जाएगा into Matrix B, Matrix B हो गया ये। टेन अपॉन हंड्रेड कितना हो जाएगा आपका, टेन अपॉन हंड्रेड हो जाएगा देखो आपका वन बाई टेन मल्टीप्लाइड बाय आपको लिखना है Matrix बी। तो Matrix बी क्या है देखो यहाँ पे 6650 है और ये देखो 7055 है और ये 8905 है। यहाँ पर आपको दिया है देखो ये 7000 है, ये 7500 है और ये 10200 है। तो Matrix बी के ईच एलिमेंट को हम वन बाई टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे। सो देखते हैं कितना आता है ये। तो 6650 डिवाइड बाई 10, तो ये हो जाएगा देखो आपका 665। 7055 डिवाइड बाई 10 करोगे तो 705.5 आएगा और ये डिवाइड किया तो आपको 890 पॉइंट देखो फाइव मिलने वाला है और ये डिवाइड किया तो आपको मिलेगा 700, यहाँ से मिलेगा 750 और यहाँ से मिलेगा आपको 10, this will be two zero, one thousand twenty. तो ये हमारा जो है 10% प्रॉफिट हो गया। और यहाँ पर क्या दिया है, ये जो था आपका सुरेश और यहाँ पर क्या था हमारा गणेश, ठीक है, शॉप ओनर दोनों हो गए ये। तो आप लिख सकते हो प्रॉफिट अर्न बाय सुरेश, क्या लिखोगे, in the subject of physics chemistry mathematics rupees six six five, rupees seven zero five point five and rupees eight ninety point five respectively. और आप इसका कैसे लिखोगे, profit earn by Ganesh in each subject rupees seven hundred, rupees seven fifty and rupees one zero two zero respectively. तो ये वे से आप फाइनल आंसर लिख दोगे। तो हमने देखो यहाँ पर सेकंड सब क्वेश्चन भी सॉल्व कर दिया।
So my dear student, through this video lecture हमने एक्सरसाइज 2.2 Matrices का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यानी कि मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन था आपके बोर्ड एग्जाम के लिए, वो हमने सॉल्व कर दिया है। सो आई होप ये अच्छी तरह से आपको समझ में आ गया होगा। सो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में मैं एक्सरसाइज 2.3 के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आऊँगा। सो आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा होगा, वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना, सो that मैं जो भी लेटेस्ट वीडियो बनाऊंगा उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। So thanks for being with me, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।